नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि जो भी ELECTRICAL रिलेटेड फील्ड में काम करे जो लोग, उसको ये Converters के बारे में पता होना चाहिए कि इस CONVERTER का, ये सारे CONVERTER का फंक्शन क्या है। तो चलो इस वीडियो में उसके रिलेटेड बात करते हैं। तो इस ट्रांसफार्मर के बारे में तो सबको पता ही होगा कि ट्रांसफार्मर जो होगा वो क्या करता है कि एसी वोल्टेज को एसी ही वोल्टेज में ट्रांसफर करने का काम करता है। मतलब कि अगर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है तो वो क्या करेगा कि प्राइमरी में जो वोल्टेज होगा, प्राइमरी में जो वोल्टेज होगा उससे सेकेंडरी में वोल्टेज कम करके देगा, और अगर स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा तो प्राइमरी में जो वोल्टेज होगा उससे सेकेंडरी में ज़्यादा वोल्टेज करके देने का काम करेगा। That means कि जो ट्रांसफार्मर है वो क्या करता है कि एसी वोल्टेज को कन्वर्ट करने का काम करता है, कि एसी वोल्टेज को एक लेवल से लेकर दूसरे लेवल में कन्वर्ट करने का काम करता है, वो ट्रांसफार्मर करता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि CHOPPER वैसा ही है जैसे ट्रांसफार्मर जो एसी वोल्टेज को ट्रांसफर करने का काम करता है, वैसे CHOPPER जो है वो डीसी वोल्टेज को, क्योंकि हमें पता है कि जो ट्रांसफार्मर है वो डीसी में काम नहीं करता। तो अगर हमें डीसी सप्लाई जो है तो डीसी वोल्टेज को स्टेप अप करना है या स्टेप डाउन करना है तो हम CHOPPER की हेल्प से करेंगे। तो CHOPPER का जो इनपुट होगा वो डीसी होगा, और अगर स्टेप अप CHOPPER होगा तो वो क्या करेगा कि उसका आउटगोइंग में जो आपको वोल्टेज मिलेगा, डीसी वोल्टेज मिलेगा, वो आपको हाई करके देगा। और अगर स्टेप डाउन CHOPPER होगा तो क्या करेगा कि जो CHOPPER का आउटपुट जो निकलेगा वो वोल्टेज होगा वो डाउन करके आपको ये CHOPPER है देगा। मतलब कि CHOPPER का जो फंक्शन है वो क्या करता है कि डीसी वोल्टेज को डीसी ही वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। जैसे ट्रांसफार्मर एसी वोल्टेज को एसी में कन्वर्ट करने का काम करता है, वैसे ही डीसी वोल्टेज को अगर आपको डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट करना है, दूसरे वोल्टेज लेवल में कन्वर्ट करना है, तो वो CHOPPER काम कर देगा आपका। अब नेक्स्ट बात करते हैं कहीं CYCloconverter. तो काफ़ी बार ऐसी रिक्वायरमेंट आ जाती है कि हमें हमारे पास जो सोर्स होता है वो अगर हम इंडिया में बात करें तो हमारे पास क्या है कि फिफ्टी हर्ट्स का फ्रीक्वेंसी रहता है, बट काफ़ी बार हमें रिक्वायरमेंट है कि भाई हमें जो डिवाइस है उसके लिए फ्रीक्वेंसी है वो कुछ डिफरेंट फ्रीक्वेंसी चाहिए। फॉर एग्जांपल हमें वेरिएबल फ्रीक्वेंसी चाहिए कि वो जीरो से लेकर फिफ्टी सिक्सटी तक जाए, या तो फिर हमें आ, हमारी एप्लीकेशन ऐसा है कि हमें ट्वेंटी फाइव हर्ट्स फ्रीक्वेंसी चाहिए, मतलब कि फ्रीक्वेंसी को ही वेरी करना है सिर्फ। तो हम क्या करेंगे कि CYCloconverter का यूज़ करेंगे। जो CYCloconverter है क्या करता है कि फिक्स फ्रीक्वेंसी जो है इसका जो इनपुट होगा फॉर एग्जांपल four one five volt fifty hertz होगा, और अगर आपको आउटपुट में four one five volt sixty hertz चाहिए तो ये CYCloconverter आपको करके देगा। तो ये काम CYCloconverter करता है, मतलब कि फिक्स फ्रीक्वेंसी से वेरिएबल फ्रीक्वेंसी में काम करने का काम जो है वो CYCloconverter करता है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं अब RECTIFIER के बारे में। तो जो RECTIFIER जो होता है वो क्या करता है कि एसी पावर को एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट करने का काम जो है वो ये RECTIFIER करता है। फिर नेक्स्ट जो है वो गाइस है INVERTER. तो गाइस INVERTER क्या करता है कि जो डीसी पावर जो है वो डीसी पावर को एसी पावर में कन्वर्ट करने का काम RECTIFIER करता है। तो I hope guys कि आप समझ गए होंगे कि जो CHOPPER जो है वो CHOPPER जो है वो क्या करता है कि डीसी वोल्टेज को दूसरे डीसी वोल्टेज लेवल में कन्वर्ट करने का काम CHOPPER करता है। CYCloconverter जो है वो फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी है उसको वेरिएबल फ्रीक्वेंसी में करने का काम करता है, और RECTIFIER जो है वो गाइस एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करने का काम करता है, एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट करने का काम करता है, और जो INVERTER जो है वो क्या करता है कि डीसी को एसी में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो ये सारे Converters हो गए। तो गाइस ये वीडियो कैसा आपको लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट।